चेनने में चल रहे भारत और बांगलादेश की बीच टेस सीरीज में पहली इनिंग में क्या हुआ या आप सभी ने देखा किस तरीके से भारतिय टॉप ओर्डर लड़ खड़ा है और जिस तरीके से रवी चंदर अश्विन और जड़ेजा के इस जोड़ी ने उसको संभाला वो काफी जादा तारीफ के लायक था लेकिन क्या आप जानते हैं रवी चंदर अश्विन जड़ेजा से जलते हैं यह चीज हम नहीं कह रहे हैं यह बात खुद रवी चंदर अश्विन ने कही है रवी चंदर अश्विन ने रविंद्र जड़ेजा की जम कर तारीफ करते ह वे शुक्रवार को यहां कहा कि वह अपने इस स्पिन जोडिदार की आसाधारन प्रतिवार से जलते हैं और सोचते हैं कि काश वो उनकी तरह बन पाते गेंद बाजी में जब जोडी की बात आती है तो अकसर जहन में तेज गेंद बाजों के नाम आते हैं लेकिन रविंद्र जडेजा और रवी चंदरन अश्विन की जोडी ने स्पिन गेंद बाजी का भी खूब नाम बनाया है जियां दोनों की अब सिर्फ गेंद बाजी में जोडी अच्छी नहीं है बल्ले बाजी में भी काफी अच्छी है ये तो हमने इंडिया वर्स बांगलादेश फर्स टेस् लिखने को मिली जब इन दोनों ने इस साथवे विकेट के लिए 1099 रन की पार्टनर्शिप पनाई अश्विन ने दूसरे दिन का खेल समाप्त होने के बाद कुछ बातचीत करते हुए कहा मैं हमेशा उससे जलता आया हूं क्योंकि वो कितना प्रतिभशाली खिलाडी है उस अपना चटा टेस्ट चतक बनाने में मदद मिरी अश्विन ने कहा वो एक आसाधारन क्रिकेटर है मैं उसके लिए खुश हूं मुझे लगता है कि पिछले कुछ सालों में उसे बल्ले बाजी करते हुए देखने से मुझे ये भी पता चला है कि मैं कितना बहतर हो सकता हूं जब गेन बाजी की बात आती है तो इन दोनों की अपनी अलग-अलग शैली होती है लेकिन वो टीम को फाइदा पहुचाने के लिए एक दूसरे का साथ देकर आगे बढ़ना सीख गए हैं ये दोनों जनवरी में अनील कुमले और हरबजन सिंग को पीछे छोड़कर भारत क की सबसे सफल गेन बाजी जोड़ी बन गए हैं अश्विन ने कहा वो इसे वास्तव में इसे सरल बनाए रखता है वो इसे यानि गेन बाजी को दिन बदिन दोहरा सकते हैं हम दोनों एक साथ आगे बढ़े हैं और हम दोनों ने कुछ खास चीज़ें की हैं उन्होंने कहा इ एक दूसरे की सफलता का पहले से कहीं अधिक आनंद ले रहे हैं ऐसी और भी अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं ये क्रिकेट केसरी